हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सत्येंद्र और स्वागत है हमारे इस चैनल के एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में मैं injection के डिफरेंट टाइप्स के बारे में बताने वाला हूं। इसके साथ ही साथ मैं इस वीडियो में ये भी बताऊंगा कि इन injection को बॉडी में कहाँ दिया जाता है। Injection का मतलब होता है किसी व्यक्ति के शरीर में सुई के माध्यम से दवा को डालना। सुई को एक हॉलो डिवाइस जिसे सिरिंज कहते हैं उसके द्वारा बॉडी में इंजेक्ट किया जाता है। Injection कई टाइप्स के होते हैं, जैसे कि subcutaneous injection, intramuscular injection, intradermal injection, intravenous injection, depot injection, intraperitoneal injection, intra articular injection etcetera. लेकिन इन सब में सबक्यूटेनियस, इंट्रामस्कुलर, इंट्रावेनस और इंट्राडर्मल प्रमुख injection है। आइए सबसे पहले ये जानते हैं कि दवा को injection के फॉर्म में देने की जरूरत क्यों पड़ती है। यूजुअली injection के थ्रू मेडिसिन देने से वह जल्दी ही बॉडी में एब्जॉर्ब हो जाता है, और दूसरा ये कि जो अल्टर ड्रग्स या मेडिसिन जो किसी और तरीके से बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं हो पाता उसे injection के हेल्प से दिया जाता है। Injection के डिफरेंट टाइप्स को जानने से पहले चलिए स्किन के लेयर को समझते हैं। स्किन कई लेयर से मिलकर के बना होता है, जिनमें सबसे बाहरी यानी कि ऊपर के लेयर को एपिडर्मिस, उसके बाद के लेयर को डर्मिस लेयर कहते हैं। डर्मिस लेयर वाटर स्टोर करने, बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करने और विटामिन डी के प्रोडक्शन में सहायता करता है। तीसरे और लास्ट लेयर जो कि स्किन को मसल से अलग करता है, जिसे हाइपोडर्मिस या सबक्यूटेनियस फैट लेयर कहा जाता है। इस लेयर में फैट स्टोर रहता है जो कि हमारे बॉडी में हीट कंजर्व करने का काम करता है। तो चलिए अब injection के मेन टाइप्स को समझ लेते हैं। इस injection से मेडिसिन को स्किन और मसल्स के बीच टिश्यूज में दिया जाता है। इस तरह के इंजेक्शंस के लिए छोटी सी सुई लगभग डेढ़ से दो सेंटीमीटर और दो से ढाई एम एल वाले सिरिंज का यूज किया जाता है। इस injection से दी जाने वाली दवा शरीर में धीरे धीरे एब्जॉर्ब होता है। इंसुलिन का injection सबक्यूटेनियस injection का ही एक एग्जाम्पल है। सबक्यूटेनियस injection को बॉडी में आर्म के ऊपरी एरिया में, थाई के बाहरी हिस्से में, पेट में नाभि के एरिया को छोड़कर और इसके अलावा बटक और हिप वाले हिस्से में लगाते हैं। इस तरह के injection को जनरली 45 डिग्री के एंगल पर लगाते हैं।
intramuscular injections medicine को सीधे पेशेंट्स में इंजेक्ट करने का सबसे कॉमन तरीका है। इस तरह के injection के लिए बड़ी needles almostly six to eight centimetre और 5 से 10 एमएल वाली सिरिंज का यूज़ किया जाता है। इस तरह के injection का पर्पज़ यह होता है कि दवा को ऐसी मसल्स में दिया जाए जहां बहुत सारी ब्लड वेसल्स हो, ताकि दवा जल्द से जल्द ब्लड स्ट्रीम में चला जाए। intramuscular injection मुख्यतः आर्म के डेल्टॉइड मसल्स, थाई के वेस्ट्रस लेटरालिस मसल्स में, हिप के वेंट्रोग्लूटियल मसल्स में और बटक के डोर्सोग्लूटियल मसल्स में दिया जाता है। intramuscular injection में निडल को लगभग 90 डिग्री के एंगल पर स्किन में इंसर्ट किया जाता है। हेपेटाइटिस, इन्फ्लुएंजा और टेटनस वैक्सीन को intramuscular injection के थ्रू ही डाला जाता है। इस injection से दवा को स्किन में दूसरी लेयर यानी कि डर्मिस में दिया जाता है। इस तरह का injection लगभग 5 से 15 डिग्री के एंगल पर एक बहुत ही छोटी सुई के द्वारा लगाया जाता है। इंट्राडर्मल injection से दवा के एब्जॉर्प्शन में intramuscular injection, इंट्रावीनस injection या सबक्यूटेनियस injection से अधिक समय लगता है। इसी कारण से कुछ दवा को इंट्राडर्मली दिया जाता है। इस तरह के injection का यूज आमतौर पर सेंसिटिविटी टेस्ट जैसे कि ट्यूबरकुलिन स्किन टेस्ट या फिर एलर्जी टेस्ट में किया जाता है। इस तरह के injection को सीधे वेन या नस में लगाया जाता है ताकि दवा सीधे ब्लड स्ट्रीम में सर्कुलेट हो सके और इसका जल्द असर हो। इस तरह के injection के द्वारा उन लोगों को न्यूट्रिशन सप्लाई किया जाता है जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट के द्वारा न्यूट्रिशन नहीं ले सकते।